हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Nehaatanwar और आपका Nehaatanwar designs में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सीखेंगे धोती सलवार की कटिंग कैसे की जाती है। तो फ्रेंड्स, दो से ढाई मीटर में आप अच्छे से अपनी धोती सलवार बना सकते हैं। अगर आपके पास ढाई मीटर कपड़ा नहीं है तो दो मीटर में भी आप अच्छी से धोती सलवार बना सकते हैं। तो किस तरह से उसकी कटिंग होती है आज वो हम पहले सीखेंगे पेपर पे। तो आपके पास अगर न्यूज़पेपर है या ब्राउन पेपर है तो उस पर आप इसकी कटिंग सीख सकते हैं। आप अगर बिगनर्स हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आप आसानी से और इस तरह से आप अपना जो फैब्रिक है उसको फोल्ड कर लेंगे और उसके लिए सबसे पहले आप बेल्ट निकालेंगे। तो बेल्ट के लिए आप 10 या 8 इंच जो भी आपकी लेंथ है उसमें से कम कर लेंगे। 10 इंच दस इंच की बेल्ट निकाल लेंगे क्योंकि दो इंच आपका मोड़ने में जाएगा। मोहरी के लिए मैंने फैब्रिक निकाल लिया है। तो ये हमारे दोनों फैब्रिक निकल गए हैं और अब जो फैब्रिक बच गया है उस ये थोड़ा सा पेपर पे हम काट रहे हैं तो इसकी लेंथ ज़्यादा है, तो मैं इसको कर लूँगी फोल्ड, ऑन फोल्ड करेंगे हम इसको। ऑन फोल्ड का मतलब एक बार हम इसको फोल्ड करेंगे और उसके बाद इसको एक कोन की शेप में इसको मोड़ेंगे। मैं इसको एक बार बराबर कर लेती हूँ, ये थोड़ा लंबाई में था कपड़ा। फिर आप इसको ट्रायंगल शेप में इस तरह से मोड़ लेंगे। अगर फिर भी आपका कपड़ा जो है इधर उधर ज़्यादा बच रहा है तो आप बराबर कर लेंगे। इधर उधर का मतलब जो ट्रायंगल से एक्स्ट्रा जो आपका कपड़ा जा रहा है उसको, और फिर आप उसको कटिंग कर देंगे इस तरह से। तो ये पहले हम आपको पेपर पे समझा रहे हैं जिससे कि आपको आसानी से समझ में आ जाए। तो फ्रेंड्स देखिए, बिल्कुल ही आसान है धोती सलवार की कटिंग। और फिर आप क्या करेंगे, जो आपका फोल्ड हिस्सा है उसके जो सामने वाला है वहाँ से हम मार्किंग करते हैं। तो आप ये चीज़ देखेंगे कि मोहरी आपको कितने इंच की रखनी है, उसी हिसाब से आप इस तरह से निशान लगाएंगे। टेप को आप दोनों साइड घुमा के आपको कटिंग करनी, क्योंकि फिर कम ज़्यादा हो जाता है। और फिर आप दूसरे छोर पर चले जाएंगे और वहाँ से 1.5 पे निशान लगा के एक कट लगा देंगे। और ये ध्यान रखना है जो हम क्रॉच एरिया लगाएंगे वो कहाँ पे होगा आपका, जो बंद आपका कोन जहाँ बंद हो रहा है उसके बिल्कुल फ्रंट में जो है वहाँ से हम क्रॉच एरिया निकालेंगे। तो 8 इंच में यहाँ पे क्रॉच एरिया निकालूंगी, 8 इंच की बेल्ट हो जाएगी जो रेडी जो होगी बेल्ट। तो ये आसन हमारा आ, सही रहेगा इतना। और इस तरह से फिर आप अपने फैब्रिक को कट कर देंगे।
जब आप इसको खोलेंगे तो इस तरह से आपके पास दो पीस मिलेंगे। तो आप इसी चीज़ को हम फैब्रिक पे समझेंगे। ये नीचे वाला एरिया जो आपको दिख रहा है, इसको थोड़ा सा शेप में कट करेंगे आप। ये आपके मोहरी हैं। आप देखेंगे आपको कैसे स्टिचिंग करनी है। वो पेपर पे आपको इतना समझ में नहीं आएगा, हम फैब्रिक पे आपको बताएँगे। तो अभी आप सिर्फ़ इतना समझ ले, पेपर पे आपको कटिंग करनी आ गई होगी। तो जो आपको किस तरह से प्लीट्स डालनी है, वो आपको इस तरह ये यहाँ से जो क्रॉच एरिया स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से आपको प्लीट्स डालनी शुरू करनी है। और जो हमारा बीच में जो है, जो एरिया आएगा तो वहाँ से हमको फिर से दोबारा से अपोजिट डायरेक्शन में जो है प्लीट्स डालनी है। तो इस तरह से आपने जो कट लगाया था, उस पर आपको स्टिच भी लगाना है और इस तरह से अपोजिट डायरेक्शन में आपको प्लीट्स क्रिएट करनी है। तो इस तरह से कुछ आपका दिखेगा प्लीट्स डलने के बाद। तो ये चीज़ आपको फैब्रिक में अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो ये जो एक छोर से दूसरा जो क्रॉच एरिया है, वहाँ तक आपको प्लीट्स डालनी है। ये चीज़ आपको दोनों जो दो फैब्रिक आपको इस तरह से दो पार्ट जो आपको मिले हैं, उन दोनों में दोहरानी है। तो आप ये देख लेंगे, अगर आपकी बीस, एक तरीका तो है कि आप पहले बेल्ट को जोड़ लें यानी कि बेल्ट पे निशान लगा लें, और एक तरीका है कि आपकी जितनी बेल्ट है उसके हिसाब से आप करें। तो वो ये चीज़ बात की है। अब आप इस तरह से ही आप अपने फैब्रिक को एक कोन में फोल्ड कर लेंगे और देखिए ये चीज़ थोड़ी समझने की है। आप देखेंगे टोटल लेंथ आपको कितनी लेनी है। आप कैसे लेंथ देखेंगे, जहाँ से ऑन फोल्ड है वहाँ के सामने से, यानी कि क्रोच एरिया हमें जहाँ बनाना और इस तरह से थोड़ा सा राउंड शेप देते हुए, यानी कि अगर छः है तो छः को इस तरह से आपको टेप रखना और कट कर देना है। ये हो गई हमारी मोहरी। अब हम जो जहाँ से हमारा बंद है उसके बिल्कुल सामने से जो सामने का पार्ट है वहाँ से हम क्रॉच एरिया कट करेंगे। तो क्रॉच एरिया के लिए मैंने एट इंच पे निशान लगाया है और यहाँ से मैं इस तरह से कट कर दूँगी। इसको शेप देते हुए, क्रोच एरिया की शेप देते हुए। आप चाहें तो धोती सलवार में ये जो हमने 1.5 पे लगाया था उसकी कटिंग हमने की। तो फाइनली सिर्फ़ इतनी ही कटिंग होती है हमारे जो धोती सलवार में। आप जब इसको खोल के देखेंगे, ये हमारा क्रोच एरिया और ये 1.5 वाला भाग है जो हमने कट किया था। तो देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल आसान है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ इस तरह से कोन बनाना है, आपको क्रोच का निशान लगाना है, मोहरी पे निशान लगाना है और 1.5 पे निशान लगाना है। तो इस तरह से हमारी धोती सलवार की कटिंग कंप्लीट होती है। नेक्स्ट में हम स्टिचिंग देखेंगे। Thanks for watching.